नमस्कार दर्शकों, आज हम जिस पाठ का अध्ययन और उस पर चर्चा करने वाले हैं, उसका नाम है तुम कब जाओगे अतिथि। जैसा कि इस पाठ के नाम से विदित है, पाठ के नाम से ही हास्य का बोध होता है। वस्तुतः यह पाठ एक व्यंग्य निबंध है, जिसके लेखक हैं शरद जोशी जी। थोड़ा हम पहले लेखक के बारे में कुछ चर्चा कर लेते हैं, उसके बाद हम पाठ का प्रारंभ करेंगे। श्री शरद जोशी जी, जिनका जन्म 1931 में 21 मई को उज्जैन, मध्य प्रदेश में हुआ था, उनकी व्यंग्य कृतियाँ जो हैं, परिक्रमा, जीप पर सवार इल्लियाँ, तिलिस्म, प्रतिदिन, दूसरी सतह, राह किनारे बैठ किसी बहाने। उन्होंने बहुत से नाटकों का भी लेख किया है। उनमें से प्रमुख हैं अंधों का हाथी और एक था गधा। उनका उपन्यास बहुत चर्चित रहा, मैं मैं, केवल मैं, उर्फ कमलमुख बीए। जोशी जी ने अपने लेखन को ही अपनी आजीविका के रूप में चुना। उन्होंने आरंभ में कहानियाँ लिखी, फिर पूरी तरह से ही वो व्यंग्य लेखन की तरफ झुक गए और व्यंग्य लेखन करते रहे। इन्होंने व्यंग्य लेख, व्यंग्य कॉलम के अतिरिक्त हास्य व्यंग्यपूर्ण धारावाहिक की पटकथाएँ और संवाद भी लिखे। हिन्दी में व्यंग्य व्यंग्य विधा को प्रतिष्ठा दिलाने वाले प्रमुख व्यंग्यकारों में शरद जोशी जी भी एक महत्वपूर्ण रचनाकार रहे हैं। शरद जोशी सम्मान जो है, उनके सम्मान में, जोशी जी के सम्मान में मध्य प्रदेश शासन ने हिन्दी व्यंग्य, ललित निबंध, संस्मरण, डायरी, पत्र विधा के लिए प्रतिवर्ष इस सम्मान की स्थापना की थी और प्रतिवर्ष यह सम्मान दिया जाता है। टीवी धारावाहिक ये जो है ज़िंदगी, मालगुड़ी डेज, विक्रम और बेताल, सिंहासन बत्तीसी, वाह जनाब, लापतागंज जैसे टीवी धारावाहिक के लेखन का कार्य शरद जोशी जी ने किया था। उन्होंने कुछ फिल्मों में भी संवाद लिखे, जैसे कि क्षितिज, गोधूली, उड़ान, चोरनी, सांच को आँच नहीं, दिल है कि मानता नहीं। यह बहुत चर्चित फिल्म थी। अब हम इस पाठ की चर्चा पे आते हैं। जैसा कि इस पाठ के नाम से ही बोध होता है, तुम कब जाओगे अतिथि।
बहुत ही आनंद का बोध होगा। इसमें समय समय पर लेखक के पैनेपन, उसके लेखनी के पैनेपन का भी एहसास होगा और हम लोग मिल के इसका आनंद लेते हैं। हमारी संस्कृति में अतिथि देवो भव कहा जाता है, अर्थात अतिथि देवता होता है। बच्चों, बचपन में हम भी अतिथि के आने पर अत्यधिक उत्साहित और प्रसन्न होते थे। पूरे घर में एक विशेष वातावरण का निर्माण हो जाता था और जब अतिथि जाता था तो सबका मन उदास हो जाता था। परंतु बीतते समय के साथ संबंधों की ऊष्मा घटती गई और उसमें एक बनावटीपन आ गया। फलस्वरूप अतिथि के आने से आर्थिक दबाव महसूस होने लगा। अब अतिथि यदि एक दो दिनों से अधिक रुक जाए तो उसके आने का आनंद काफूर हो जाता है और मेज़बान का तनाव बढ़ता जाता है। ऐसा लगता है कि ऐसी ही कुछ परिस्थिति हुई होगी जिससे इस निबंध की रचना हुई। आइए इस निबंध का आनंद उठाते हैं। आज तुम्हारे आगमन के चतुर्थ दिवस पर यह प्रश्न बार बार मन में घुमड़ रहा है, तुम कब जाओगे अतिथि? तुम जहाँ बैठे निसंकोच सिगरेट का धुआँ फेंक रहे हो, उसके ठीक सामने एक कैलेंडर है, देख रहे हो ना? इसकी तारीख अपनी सीमा में नम्रता से फड़फड़ाती रहती है। विगत दो दिनों से मैं तुम्हें दिखाकर तारीखें बदल रहा हूँ। लेखक कितनी चतुरता के साथ, कितनी नम्रता के साथ अतिथि को संबोधित कर रहा है कि देखो, दो दिन गुजर गए बिना कहे, सिर्फ कैलेंडर की तारीखें दिखाकर बदल देने से इस बात की अभिव्यक्ति हो जा रही है कि देखो अतिथि, तुम्हें आए दो दिन हो चुके हैं। तुम जानते हो, अगर तुम्हें हिसाब लगाना आता है कि यह चौथा दिन है, तुम्हारे सतत आतिथ्य का चौथा भारी दिन, पर तुम जाने की, तुम्हारे जाने की कोई संभावना ही प्रतीत नहीं होती। लाखों मील लंबी यात्रा करने के बाद वे दोनों दोनों एस्ट्रोनॉट्स बीतते समय चाँद पर नहीं रुके थे, जितने समय तुम एक छोटी सी यात्रा कर मेरे घर आए हो। यहाँ पर तुलना कर दी लेखक ने उन्नीस सौ उनहत्तर में जब एस्ट्रोनॉट्स चाँद पर जाके उतरे थे, लाखों किलोमीटर की यात्रा करके, और सिर्फ तीन घंटे रुक के वापस आ गए थे, उससे तुलना करते हुए बोल रहे हैं, अतिथि तुम तो बहुत छोटी यात्रा करके आए हो और तुम्हें यहाँ आए इतना समय हो गया है, चार भारी दिन हम पे गुजरे हैं, तुम्हारे जाने की तो कोई संभावना ही नहीं प्रतीत होती है।
तुम अपने भारी चरण कमलों की छाप मेरी ज़मीन पर अंकित कर चुके हैं। तुमने एक अंतरंग निजी संबंध मुझसे स्थापित कर लिया। तुमने मेरी आर्थिक सीमाओं की बैंजनी चट्टान देख ली। तुम मेरी काफ़ी मिट्टी खोद चुके हो। तुम मेरी काफ़ी मिट्टी खोद चुके। अब तुम लौट जाओ अतिथि। तुम्हारे जाने के लिए यह उच्च समय अर्थात हाई टाइम है। क्या तुम्हें तुम्हारी पृथ्वी नहीं पुकारती? जिस प्रकार से नील आर्मस्ट्रांग के चरण पड़े थे, उसी प्रकार से उसकी तुलना करते हुए लेखक कहते हैं, तुम अपने भारी चरण कमलों की छाप मेरी ज़मीन पर अंकित कर चुके। जैसे कि नील आर्मस्ट्रांग ने चंद्रमा पर अपने पैरों की छाप छोड़ी थी। और यहाँ पर भाषा का बड़ा अच्छा प्रयोग किया है उन्होंने। उन्होंने कहा है, तुमने मेरी आर्थिक सीमाओं की बैंजनी चट्टान देख ली, तुम मेरी काफ़ी मिट्टी खोद चुके, अर्थात तुमने मेरा काफ़ी नुकसान कर दिया है, मेरी आर्थिक रूप से काफ़ी क्षति हो चुकी है। हे अतिथि, तुम्हारे जाने के लिए यह उच्च समय है, अर्थात हाई टाइम है। क्या तुम्हें तुम्हारी पृथ्वी नहीं पुकारती? अर्थात क्या तुम्हें तुम्हारा घर याद नहीं आता? उस दिन जब तुम आए थे, मेरा हृदय किसी अज्ञात आशंका से धड़क उठा था। अंदर ही अंदर कहीं मेरा बटुआ कांप गया। उसके बावजूद एक स्नेह भीगी मुस्कुराहट के साथ मैं तुमसे गले मिला था और मेरी पत्नी ने तुम्हें सादर नमस्ते की थी। तुम्हारे सम्मान में वो अतिथि हमने रात के भोजन को एकाएक उच्च मध्यम वर्ग के डिनर में बदल दिया था। अर्थात लेखक और उसकी पत्नी ने अपनी क्षमता से बाहर निकल कर उस अतिथि के सम्मान में एक विशेष भोजन का प्रबंध किया। उस बात के चर्चा कहीं न कहीं लेखक करना चाहते हैं। कहते हैं, तुम, तुम्हें स्मरण होगा कि दो सब्जियों और रायते के अलावा हमने मीठा भी बनाया था। मीठा अर्थात कोई मिष्ठान। इस सारे उत्साह और लगन के मूल में एक आशा थी। क्या आशा थी? आशा थी कि दूसरे दिन किसी रेल से एक शानदार मेहमान नवाजी की छाप अपने हृदय में ले तुम चले जाओगे। हम तुमसे रुकने के लिए आग्रह करेंगे, मगर तुम नहीं मानोगे और एक अच्छे अतिथि की तरह चले जाओगे। पर ऐसा हुआ नहीं। दूसरे दिन भी तुम अपनी अतिथि सुलभ मुस्कान लिए घर में ही बने रहे। हमने अपनी पीड़ा पी ली और प्रसन्न बने रहे। स्वागत सत्कार के जिस उच्च बिंदु पर हम तुम्हें ले जा चुके थे, वहाँ से नीचे उतरकर फिर दोपहर के भोजन को लंच की गरिमा प्रदान की। अर्थात उन्होंने जो डिनर बनाया, रात्रि भोज, रात्रि का जो भोजन बनाया, वो अपनी क्षमता से बाहर निकल के काफ़ी खर्च करके बनाया। उसके बाद उससे थोड़ा सा कम खर्च करके इन्होंने लंच अर्थात दोपहर का भोजन तैयार किया।
और रात्रि को तुम्हें सिनेमा दिखाया। हमारे सत्कार का यह आखिरी छोर है, जिससे आगे हम किसी के लिए नहीं बढ़े। आज तक हमने किसी भी मेहमान के लिए, किसी अतिथि के लिए इतना प्रयास नहीं किया जितना हमने तुम्हारे लिए किया। और लेखक कहना चाहता है, फिर भी अतिथि तुम यहीं पड़े हुए हो। इसके तुरंत बाद भावभीनी विदाई का वो भीगा हुआ क्षण आ जाना चाहिए था। जब तुम्हें विदा होते और हम तुम्हें स्टेशन तक छोड़ने जाते, पर तुमने ऐसा नहीं किया। तीसरे दिन की सुबह तुमने मुझसे कहा, मैं धोबी को कपड़े देना चाहता हूँ। यह आघात अप्रत्याशित था। जहाँ लेखक यह आशा कर रहा था कि अतिथि अगले दिन तो चला ही जाएगा, इस प्रकार का वाक्य कि मुझे धोबी को कपड़े देना है, ये एक आघात के रूप में था, ऐसा आघात जो अप्रत्याशित था। इसकी चोट मार्मिक थी। फिर लेखक कहते हैं, तुम्हारे सामीप्य की वेला एकाएक यूँ रबर की तरह खिंच जाएगी, इसका मुझे अनुमान न था। मुझे पहली बार लगा, पहली बार मुझे लगा कि अतिथि सदैव देवता नहीं होता, वह मानव और थोड़े अंशों में राक्षस भी हो सकता है। किसी लॉन्ड्री पर दे देते हैं, जल्दी धुल जाएँगे, मैंने कहा। मन ही मन एक विश्वास पल रहा था कि तुम्हें जल्दी से जाना है। कहाँ है लॉन्ड्री? चलो चलते हैं, मैंने कहा और अपनी सहज बनियान पर औपचारिक कुर्ता डालने लगा। कहाँ जा रहे हैं? पत्नी ने पूछा। इनके कपड़े लॉन्ड्री पर देने हैं, मैंने कहा। मेरी पत्नी की आँखें एकाएक बड़ी हो गईं। आज से कुछ वर्ष पूर्व उनकी ऐसी आँखें देख मैंने अपने अकेलेपन की यात्रा समाप्त कर बिस्तर खोल दिया था। यहाँ पे लेखक यह कहना चाहता है कि अकेलेपन की यात्रा को समाप्त कर दिया और अकेलेपन से बाहर निकल के एक पारिवारिक जीवन बिताने का निर्णय किया था उन्होंने। तो उसको इस प्रकार से कहते हैं कि आज से वर्ष, कुछ वर्ष पूर्व उनकी ऐसी आँखें देख मैंने अपने अकेलेपन की यात्रा समाप्त कर बिस्तर खोल दिया था। पर आज जब वे ही आँखें बड़ी होती हैं तो मन छोटा होने लगता है। वे इस आशंका और भय से बड़ी हुई थीं कि अतिथि अधिक दिनों ठहरेगा, और आशंका निर्मूल नहीं थी। अतिथि, तुम जा नहीं रहे, लॉन्ड्री पर दिए कपड़े धुलकर आ गए और तुम यहीं हो। तुम्हारे भरकम शरीर से सलवटें पड़ी हैं।
सलवटे पड़ी हुई चादर बदली जा चुकी और तुम यहीं हो। तुम्हें देखकर फूट पड़ने वाली मुस्कुराहट धीरे धीरे फीकी पड़कर अब लुप्त हो गई है। ठहाकों के रंगीन गुब्बारे जो कल तक इस कमरे के आकाश में उड़ते थे, अब दिखाई नहीं पड़ते। अर्थात वह जो उत्साह एक मेहमान, एक अतिथि के आने पर होता है, बहुत सारी बातें होती हैं, मन बहुत अच्छा रहता है, वो सब रस का विलुप्त होना प्रतीत हो रहा है। बातचीत की उछलती हुई गेंद चर्चा के क्षेत्र में सभी कोनों से टप्पे खाकर फिर सेंटर में आके चुप पड़ी है। एक तरह की उपमा दी है। अब इसे न तुम हिला रहे हो, न मैं। कल से मैं उपन्यास पढ़ रहा हूँ और तुम फिल्मी पत्रिका के पन्ने पलट रहे हो। शब्दों का लेन देन मिट गया और चर्चा चर्चा के विषय चुक गए। परिवार, बच्चे, नौकरी, फ़िल्म, राजनीति, रिश्तेदारी, तबादले, पुराने दोस्त, परिवार नियोजन, महँगाई, साहित्य और यहाँ तक कि आँख मार मार कर हमने पुरानी प्रेमिकाओं का भी ज़िक्र कर लिया और अब एक चुप्पी है। सौहार्द अब शनि शनि बोरियत में रूपांतरित हो रहा है। भावनाएँ गालियों का स्वरूप ग्रहण कर रही हैं, पर तुम जा नहीं रहे। कितना अच्छा लेखक ने कहा है कि भावनाएँ गालियों का स्वरूप ग्रहण कर रही हैं, पर तुम जा नहीं रहे। अर्थात मन ही मन लेखक को ऐसा लगता है कि अब ऐसा समय आ गया है जब गालियाँ दे करके अतिथि को निकालना पड़ेगा। किस अदृश्य गोंद से तुम्हारा व्यक्तित्व यहाँ चिपक गया है? मैं भेद को सपरिवार नहीं समझ पा रहा हूँ। बार बार यह प्रश्न उठ रहा है, तुम कब जाओगे अतिथि? कल पत्नी ने धीरे से पूछा, कब तक टिकेंगे ये? मैंने कंधे उचका दिए और कहा, क्या कह सकता हूँ? मैं तो आज खिचड़ी बना रही हूँ, हल्की रहेगी, ऐसा पत्नी ने कहा। सत्कार की ऊष्मा समाप्त हो रही थी। डिनर से चले थे, खिचड़ी पर आ गए। अब भी अगर तुम अपने बिस्तर को गोलाकार रूप नहीं प्रदान करते तो हमें उपवास तक जाना होगा। अर्थात अब यदि अपना बिस्तर बाँध के अब जाने की तैयारी नहीं करते हैं तो हो सकता है कि अगले भोजन के समय हमें ये कहना पड़े कि अच्छा ऐसा करते हैं कि अब हम उपवास करते हैं, उपवास अच्छा रहेगा। तुम्हारे मेरे संबंध एक संक्रमण के दौर से गुजर रहे हैं। तुम्हारे जाने का यह चरम क्षण है, तुम जाओ ना अतिथि।
तुम्हें यहाँ अच्छा लग रहा है ना? मैं जानता हूँ। दूसरों के यहाँ अच्छा लगता है। अगर बस चलता तो सभी लोग दूसरों के यहाँ रहते, पर ऐसा नहीं हो सकता। अपने घर की महत्ता के गीत इसी कारण तो गाए गए हैं। होम को इसी कारण स्वीट होम कहा गया है कि दो लोग दूसरे के होम की स्वीटनेस को काटने न दौड़ें। अर्थात अतिथि जो थोड़े समय का होता है, वो अतिथि होता है। उसके बाद जैसा कि लेखक ने महसूस किया है, लेखक ने अनुभव किया है, वो अतिथि एक बोझ के रूप में चिड़चिड़ाहट का कारण बन सकता है। जो मेज़बान है, जो जिसने आतिथ्य प्रदान करने का काम किया है धीरे धीरे उसके रुख में भी, उसके व्यवहार में भी रूखापन आने लग जाता है। इसीलिए कहते हैं, दूसरे के होम की स्वीटनेस को काटने न दौड़े। तुम्हें यहाँ अच्छा लग रहा है, पर सोचो प्रिय कि ये शराफत भी कोई चीज़ होती है। और गेट आउट भी एक वाक्य है जो बोला जा सकता है। अपने खर्राटों से एक और रात गुंजायमान करने के बाद कल जो किरणें तुम्हारे बिस्तर पर आएँगी, यहाँ पे मतलब है सूर्य की किरणों का। कल जो किरणें तुम्हारे बिस्तर पर आएँगी वह तुम्हारे यहाँ आगमन के बाद पाँचवें सूर्य की, पाँचवें सूर्य की परिचित किरण होगी। आशा है वह तुम्हें चूमेगी और तुम्हें घर लौटने का सम्मानपूर्ण लेने को विवश करेगी। आशा है वह तुम्हें चूमेंगी और तुम घर लौटने का सम्मानपूर्ण निर्णय ले लोगे। मेरी सहनशीलता की वह अंतिम सुबह होगी। इसके बाद मैं स्टैंड नहीं कर पाऊँगा और लड़खड़ा जाऊँगा। मेरे अतिथि, मैं जानता हूँ ये अतिथि देवता होता है, पर आखिर मैं भी मनुष्य हूँ। मैं कोई तुम्हारी तरह देवता नहीं। एक देवता और एक मनुष्य अधिक देर साथ नहीं रह सकते। अर्थात अतिथि, तुम चले जाओ। देवता दर्शन देकर लौट जाता है। तुम लौट जाओ अतिथि, इसी में तुम्हारा देवत्व सुरक्षित रहेगा। और यह मनुष्य अपनी वाली पर उतरे तो उसके पूर्व तुम लौट जाओ। उफ, तुम कब जाओगे अतिथि? बच्चों, एक बार हम देख लेते हैं हमने अभी तक क्या क्या किया। हमने लेखक शरद जोशी जी के जीवन परिचय के बारे में जाना, व्यंग्य विधा के बारे में हमने थोड़ा सा जाना, जानने से ज़्यादा उसका हमने अनुभव किया कि किस तरह से व्यंग लिखा जा सकता है और इसके भाषा अध्ययन का कार्य जो है उस पर चर्चा हम अगले अंक में करेंगे। धन्यवाद।